লজ্জা করে না? লজ্জা করে না কথা বলতে?
जबकि दुनिया सभी के समावेश की वकालत कर रही है, महाराजा बीर बिक्रम एयरपोर्ट प्राधिकरण ने त्रिपुरा की विविधता का सम्मान करने के संबंध में एक बैकसीट ले ली है। उस जगह पर बिना किसी कॉकबोरोक पब्लिक announcement सिस्टम के साथ एयरपोर्ट, जिसने अपने नए टर्मिनल में बहुत सारे इंडिजिनस या त्रिपुरी प्रतीकों को शामिल किया, वही भाषा जैसे पहलुओं की अनदेखी करने की अपनी अलोकप्रिय नीति के कारण शर्म की बात बन गई है। प्रदेश की राजनीति देशवासियों के कल्याण के नाम पर और उनकी आजीविका के उत्थान के नाम पर उनकी भाषा और संस्कृति पर भी हाल ही में राज्य के राजाओं के नाम पर जगह का सम्मान करने के नाम पर घूम रही है। लेकिन राजनीतिक दलों की असली चिंता सिर्फ और सिर्फ स्थानीय भूमिपुत्र समुदाय के लोगों के वोटों पर ही है। एक बार चुनाव खत्म हो जाने के बाद ये स्पष्ट है कि कई मुद्दों को हल करने से अनदेखा किया जाता है। इसी तरह की एक घटना दिखाई दे रही है क्योंकि एयरपोर्ट का नामकरण त्रिपुरा साम्राज्य के अंतिम स्वतंत्र शासक महाराज bubagra Bir Bikram किशोर माणिक्य के सम्मान में किया गया था, जो सत्ताधारी सरकार का चुनाव से पहले का एक वादा था। लेकिन स्थानीय भूमिपुत्र आबादी की मातृभाषा कोकबोरोक की फिर से उपेक्षा की जा रही है। त्रिपुरा के नागरिक और यात्री ऐसे सवाल कर रहे हैं जैसे ट्रेन स्टेशन और एयरपोर्ट जैसे विभिन्न प्लेटफॉर्मों पर ट्रेनों और उड़ानों के आगमन और प्रस्थान के समय घोषणा के लिए अन्य राज्यों की स्थानीय भाषा अनिवार्य है, लेकिन त्रिपुरा राज्य में क्यों नहीं? क्या कोकबोरोक भारत की एक भाषा नहीं है? कोकबोरोक वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी से त्रिपुरा की आधिकारिक भाषा है और राज्य की लगभग एक तिहाई आबादी द्वारा बोली जाती है। इससे पहले सी पी I am की इंडिजिनस विंग गणमुक्ति परिषद यानी जी एम पी ने कोकबोरोक भाषा को एयरपोर्ट में announcement के माध्यम के रूप में हटाने के लिए सत्तारूढ़ सरकार को फटकार लगाई है। एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए जी एम पी नेता राधाचरण देबबर्मा ने कहा है, क्योंकि वर्तमान सरकार सत्ता में है, हमने देखा कि कोकबोरोक एयरपोर्ट पर announcement के माध्यम के रूप में उपयोग नहीं किया जाता है, ये स्वीकार्य नहीं है। हालांकि ये उल्लेख करने योग्य है कि वामपंथी सी पी I am युग के दौरान त्रिपुरा की विरासत को मिटाने वाले विभिन्न संस्थानों के नामकरण को एक विशेष नाम में बदल दिया गया था। मौजूदा सरकार से ये उम्मीद की जा रही थी कि जो कमियां रह गई है उन्हें पूरा किया जाए, लेकिन ऐसा लगता है कि वे केवल समस्याओं को दूर करने की कोशिश कर रही है, समस्याओं का समाधान नहीं। जैसा कि भारत के संविधान में रोमन लिपि के साथ कोकबोरोक को आठवीं अनुसूची में शामिल करने के लिए राज्य में कई विरोध हुए हैं, लेकिन सरकार का वास्तविक प्रयास दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि सरकार हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा के रूप में आगे बढ़ा रही है और समान नागरिक संहिता you see सी के अनुसार राज्य के लिए भी।